स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए एमपी ओपन बोर्ड के Ruk Jana Nahi exam part one यानी कि मई अटेम्प्ट का जो रिजल्ट है वो अनाउंस हो चुका है। 19 तारीख को दोपहर में आप सभी का जो रिजल्ट है वो वेबसाइट पर अपडेट हो गया था एंड उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सभी अपना अपना रिजल्ट चेक कर चुके होंगे एंड पास हो गए होंगे। बट अभी आपने जो रिजल्ट चेक किया है वो ऑनलाइन किया है यानी कि वेबसाइट पर किया है, आपने उसका स्क्रीनशॉट कैप्चर करके रखा होगा। अब आपका वो उतना ज़्यादा मान्य नहीं होता है, वो आपका जब तक मान्य रहेगा जब तक आपकी मार्कशीट नहीं आती है। यानी कि जब तक आपकी मार्कशीट नहीं आएगी जब तक आप उस स्क्रीनशॉट के प्रिंट आउट को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको कहीं पर एडमिशन करवाना है तो आपका हो जाएगा, बट जैसे ही मार्कशीट आएगी तो आपको आपकी मार्कशीट वहाँ पर सबमिट करनी रहेगी, तभी आपका जो एडमिशन है वो वैलिड माना जाएगा, वरना हो सकता है कि आगे जाके आपका एडमिशन कैंसिल हो जाए। तो बात वही आती है कि आपकी Ruk Jana Nahi एग्जाम्स की जो मार्कशीट है वो कब तक आएगी, साथ में मार्कशीट आपको कहाँ से दी जाएगी एंड मार्कशीट भी अगर आपको चाहिए तो यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करने रहते हैं, वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो एंड तक बने रहिए, नहीं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपको आगे देता रहूंगा। अब देखिए Ruk Jana Nahi एग्जाम्स की मार्कशीट तभी आपके काम की है जब आप उसमें पास हुए हो, यानी कि अगर आपके मार्कशीट के रिमार्क्स में S Y C T S Y C P mention है तो ऐसे में आपकी मार्कशीट किसी भी काम की नहीं है, यानी कि आप पास नहीं हो पाए हो। इसके बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में इन्फॉर्मेशन दी थी कि अगर आपकी मार्कशीट के रिमार्क्स में S Y C T S Y C P mention है किसी भी एक सब्जेक्ट के आगे, तब भी आप पास नहीं हुए हो, ऐसे में आप फेल हो गए हो एंड आपको पार्ट टू के एग्जाम देने रहेंगे, या फिर आप चाहें तो ईयर भी रिपीट कर सकते हैं, वो आपका चॉइस है, वो आपका डिसीजन है। बट अभी जो बच्चे पास हो गए उनकी जो मार्कशीट है वो कब तक आएगी एंड कहाँ से आपको दी जाएगी, साथ में क्या डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पर सबमिट करने रहेंगे तभी आपको ये मार्कशीट दी जाएगी, वही मैं आपको आगे बताता हूँ। देखिए अभी मार्कशीट बनने में टाइम कंज्यूम तो होगा ही, आप ऐसा मान सकते हैं कि 20 से 25 दिन का टाइम कंज्यूम होगा, उसके बाद ही आपकी मार्कशीट प्रिंट की जाएगी। मार्कशीट में मैंने आपको डिफरेंस बताया था कि एमपी बोर्ड की मार्कशीट में यानी कि एमपी बीएसई की मार्कशीट में और एमपी ओपन बोर्ड की मार्कशीट में यानी कि Ruk Jana Nahi एग्जाम्स की मार्कशीट में क्या डिफरेंस होता है। दोनों का जो इंटरफेस होता है वो डिफरेंट होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड बाय साइड कंपेयर करके। बाकी एक वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिसमें कि मैंने आपको बताया था कि Ruk Jana Nahi एग्जाम की मार्कशीट से क्या क्या दिक्कत आपको आगे हो सकती है एंड क्या दिक्कत आपको आगे नहीं हो सकती है, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो मार्कशीट की बात करें तो 15 से 20 दिन आपको अभी रुकना पड़ेगा। एंड अगर आपको मार्कशीट की हार्ड कॉपी चाहिए यानी कि प्रिंट फॉर्म में चाहिए जो कि एमपी ओपन बोर्ड की तरफ से प्रिंट होकर आएगी, तो यहाँ पर आपको 20 से 25 दिन रुकना पड़ेगा। अब 20 से 25 दिन रुकने के बाद ये जो मार्कशीट आएगी वो कहाँ पर आएगी, यानी कि जहाँ पर स्कूल में हमारा एडमिशन है वहाँ पर आएगी या फिर जहाँ पर हमने एग्जाम दिए जो हमारा एग्जाम सेंटर था वहाँ पर आएगी। तो यहाँ पर दो तरह की कंडीशन हो सकती है। अगर आपने प्राइवेट फॉर्म भरा हुआ था, प्राइवेट फॉर्म बोर्ड एग्जामिनेशन में आप फेल हो गए थे, तो ऐसे में आपने जो Ruk Jana Nahi एग्जाम दिए थे वो भी आपने किसी सेंटर पर जाके दिए होंगे, तो आपको वहीं पर कॉन्टैक्ट करते रहना है क्योंकि आपकी जो मार्कशीट आएगी वो वहीं पर आएगी यानी कि एग्जाम सेंटर पर आएगी। बाकी अगर आपका रेगुलर एडमिशन था तो आपकी Ruk Jana Nahi एग्जाम्स की मार्कशीट आपके स्कूल में आएगी। ज़्यादा चांसेस आपके स्कूल के रहते हैं, पर यहाँ पर थोड़े से चांसेस ये भी रहते हैं कि आपकी जो मार्कशीट है वो आपके एग्जाम सेंटर पर भी आ जाए। वो क्यों आ जाए उसका रीज़न मैं अभी आपको आगे बताता हूँ, क्योंकि अगर आपको Ruk Jana Nahi एग्जाम्स की मार्कशीट चाहिए तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें सबमिट करनी रहती हैं तभी आपको मार्कशीट दी जाती है। क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करने रहते हैं, तो अभी आपने जो बोर्ड एग्जामिनेशन दिए थे के 10th या फिर 12th के, उसमें हो गए थे आप फेल एक के दो सब्जेक्ट में, तभी आपने रुक जननी एग्जाम दिए थे, तो उसकी जो फेल की मार्कशीट होती है वो भी एमपी बोर्ड प्रिंट करता है एंड आपके स्कूल में भेजता है। तो फर्स्ट तो आपको वो मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, यानी कि आपके फेल की मार्कशीट आपको सबमिट करनी रहेगी, तब जाके आपको रुक जननी एग्जाम्स की मार्कशीट दी जाएगी। साथ में आपको आपका एडमिट कार्ड भी दिखाना पड़ेगा रुक जननी एग्जाम्स का कि हमने एग्जाम दिए थे। साथ में यहाँ पर आधार कार्ड टाइप की इस टाइप के कोई आईडी प्रूफ भी आपको देना पड़ेगा, तब जाके आपको ये जो रुक जननी एग्जाम्स की मार्कशीट है वो दी जाएगी। तो अगर आपके पास एडमिट कार्ड है तो उसको ध्यान से आपको रखना है, उसको आपको खोना नहीं है एंड आपको फेल की मार्कशीट आपके स्कूल से उठानी है, दोनों को साथ में रखना है। जब भी आपकी मार्कशीट आएगी इन दोनों को दिखा के ही आपको दी जाएगी। तो सीधी सी बात है, अगर आपकी मार्कशीट प्रिंट होने में 20 से 25 दिन का टाइम कंज्यूम होगा तो आपकी जो मेन मार्कशीट आएगी वो आएगी अगस्त के 20-25 तारीख तक, यानी कि तब तक आपको रुकना पड़ेगा। बाकी अगर आपको अभी कहीं पर एडमिशन करवाना है तो जो आपने रिजल्ट चेक किया है उसका प्रिंट आउट आप यूज़ कर सकते हैं, कहीं पर कोई परेशानी नहीं आएगी। पर जब मार्कशीट आ जाए तो वो आपको वहाँ पर सबमिट करनी रहेगी, तो अभी आप वेट कीजिए। बाकी अगर आप फेल हो गए हो रुक जाना नहीं पार्ट वन में, तो यहाँ पर आपको पार्ट टू का एग्जाम देने रहेंगे, उसके जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होते हैं वो मैं आपको वीडियो के थ्रू बता ही दूंगा, जिससे कि आप उसका फॉर्म भर के तैयारी शुरू कर दो। तो उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।